आप जैसा कि जानते हैं कि यूपीएससी की इस यात्रा में लगातार प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू का जो अपना अपना स्ट्रेटेजी होती है वो सबकी अलग होती है। उसमें जीएस के फर्स्ट जो हम पढ़ते हैं प्रीलिम्स में, जीएस का फर्स्ट पेपर, जीएस का टू पेपर, तो जीएस के फर्स्ट पेपर की अहम योगदान है ये आप जानते हैं। लेकिन आप जानते हैं कि जीएस का जो सेकंड पेपर जिसको हम लोग CSAT कहते हैं उसका भी अपना अहम योगदान है। जब तक आप उसको क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तब तक आप जीएस के फर्स्ट पार्ट को भी कवर नहीं कर सकते हैं। तो यदि आपको लगता है कि जिसको CSAT से डर लगता है, CSAT एक डर का विषय बना हुआ आपके लिए, CSAT क्वालिफाई कैसे करें, इसके लिए अलग अलग प्लेटफॉर्म पे आप लोग मैथ्स को पढ़ेंगे, रीजनिंग को पढ़ेंगे, कंप्रीहेंशन की ट्रिक को पढ़ेंगे। यूपीएससी की हमेशा यूपीएससी आपसे ही जाता है कि आपको मैथ्स, रीजनिंग, ये कंप्रीहेंशन को नहीं पढ़ना है। यूपीएससी आपकी जो क्षमता है, जो माइंड की कैपेसिटी है, उसको चेक करना चाहता है CSAT के माध्यम से। अब इसके लिए आपको मैथ्स फॉर्मूले, ट्रिक, कंसेप्ट पढ़ने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जैसा कि मैं बता रहा हूं आपसे कि पूरे मैथ्स के अंदर, रीजनिंग के अंतर्गत ये सब चीज जितनी भी होती हैं, ये डेफिनेटली अगर कहा जाए तो एक प्रकार से एप्टीट्यूड चेक करती हैं। एप्टीट्यूड मतलब आप इस लायक हैं, ब्यूरोक्रेट्स बनने के लायक हैं या नहीं है, आप ऐसे योग्य हैं नहीं है, तो ऐसा क्या करें जिससे कि आप यूपीएससी के लायक बने। तो लायक बनने के लिए आपको मैथ, रीजनिंग, कंप्रीहेंशन के लिए जो बेसिक आधारनुमा तैयारी होती है उसको एक बेसिक आधार जानना पड़ेगा। तो आइए डिस्कशन करते हैं इस पॉइंट की तरफ हम लोग। तो CSAT एक बेसिकली कहा जाए तो CSAT में सबसे अहम भूमिका जो सिविल सर्विस एप्टीट्यूड है ये एक ही होती है। और जिसने ए का मींस रियल में समझ लिया कि एप्टीट्यूड क्या होता है, एप्टीट्यूड मतलब उसके लायक बनना। अब लायक कैसे बनना, क्या करना पड़ेगा इसके लिए, क्या हमें कुछ मैथ्स को पढ़ना पड़ेगा, क्या रीजनिंग को पढ़ना पड़ेगा, क्या कंप्रीहेंशन की टेक्नोलॉजी ट्रिक जाननी पड़ेगी? लेकिन नहीं, यूपीएससी दिमाग का एग्जाम है, यूपीएससी किताबों का, नोट्स का, इन सब का एग्जाम नहीं है। ये बढ़ता हुआ बाजारीकरण कहीं ना कहीं यूथ को कैप्चर कर लिया है बाजार के इन जकड़े हुए लोगों ने, ध्यान रखना। तो आई थिंक you know, मुझे लगता है कि CSAT में एप्टीट्यूड को चेक करना, और एप्टीट्यूड चेक करने के लिए उसने क्वालिफाइंग पेपर रखा है कि आपको इसको क्वालिफाइंग करना है। सिर्फ एप्टीट्यूड का भी एक डायरेक्टर नहीं है कि आपको इतने इसकी मेरिट बनेगी, यहां सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है। तो ये सब काम करने के लिए मैं आपको बताया जाए कि जो CSAT क्वालिफाई अगर आपको करना चाहते हैं, जबकि जैसा कि जानते हैं कि 80 क्वेश्चन में से आपको सिर्फ यहाँ 27 क्वेश्चन सही करने हैं, तो यहां भी यूपीएससी ने आपके सामने एक दायरा रख दिया कि आपको 27 ही क्वेश्चन सही करने हैं। और मैं चैलेंज कर रहा हूं इस मंच पर खड़े होकर, एक बार CSAT आपने कंप्लीट अगर पढ़ लेते हैं तो आपका CSAT कभी जिंदगी में रुकेगा भी नहीं। क्यों? क्योंकि लोग वहां आपको मैथ्स पढ़ाते हैं, रीजनिंग पढ़ाते हैं, पता नहीं ट्रिक बताते हैं, बट आप हम इन सब चीजों से दूर रहते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ दिमाग का विकास करना CSAT में, और दिमाग का विकास जब होगा जब आप दिमाग को सोचने के लिए छोड़ेंगे यार। तो ठीक है, अगर आपको CSAT क्वालिफाई करना है तो उसके लिए तीन की है। तीन की मतलब जब ताली जो खुलेगी, ताला जो खोलना पड़ेगा आपको CSAT का, तो उसके लिए तीन की पे काम करना पड़ेगा। बहुत सारे विद्वान ये कहते हैं कि हम लोग कंप्रीहेंशन से CSAT क्वालिफाई कर लेंगे, मैं चैलेंज कर रहा हूं ओपन मंच पर, पच्चीस से सत्ताईस क्वेश्चन के बीच में आते हैं, कोई भी इंसान बोले कि सत्ताईस के सत्ताईस क्वेश्चन में कंप्रीहेंशन सही कर लूंगा, तो मैं चैलेंज कर रहा हूं ओपन मंच पर खड़े होकर मेरे सामने आ जाए, अगर सत्ताईस के सत्ताईस क्वेश्चन उस टाइमिंग में वो कर पाए, नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि ये यूपीएससी की जो यात्रा है वो बैलेंस की यात्रा है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, कंप्रीहेंशन की समझ को विकसित करना पड़ेगा, कंप्रीहेंशन के पैराग्राफ को समझना पड़ेगा कि पैराग्राफ को पढ़ते कैसे हैं, आंसर कैसे उसका निकालते हैं। ये कंप्रीहेंशन बाकी एग्जामों के कंप्रीहेंशन की तुलना में अलग होते हैं, राइट। तो उसके बाद नंबर टू बन जाता है मैथ्स की बात करें, देन रीजनिंग की बात करें। कुल मिला के तीन ये ऐसी की हैं जहां आपको इनमें से बैलेंस करने के बाद पढ़ना पड़ेगा। और यदि कहा जाए तो 80 क्वेश्चनों में से लगभग 70 से लेकर 75 जो क्वेश्चन है वो इन तीन की से आते हैं, यानी कह सकते हैं कि 95% जो एरिया है सिलेबस का वो तीन पैटर्न से कवर हो जाता है। तो इट मींस मतलब मैं ये कह सकता हूं कि मैथ्स में लोग यहाँ पे क्या करेंगे, मैथ्स में बहुत सारी चीजें आपको ऐसा पढ़ाएंगे कि ठीक है मैथ्स पढ़ लो। यार मैथ्स एक पढ़ने का विषय नहीं है, मैथ एक समझने का विषय बन जाता है। कहा जाए तो यहाँ पे लगभग 10 से 15 टॉपिक ऐसे होते हैं जहां पे मैथ का 90% सिलेबस कवर हो जाता है, लेकिन लोग इसके लिए अलग पूरा मैथ्स पढ़ाएंगे, आपको कंसेप्ट पढ़ाएंगे, ट्रिक पढ़ाएंगे। 2011 से लेकर 2021 के बीच की कहानी को अगर आप CSAT के पेपरों से एनालाइज किया जाए तो आपके दिमाग में एक चीजें बिल्ड हो पाएंगी कि यहाँ मैथ्स नहीं पूछता है, यहां रीजनिंग नहीं पूछता है, यहां सिर्फ और सिर्फ जो पूछता है ना वो दिमाग से निकलने वाली तरंगों का ज्ञान पूछता है आपसे। तो मैं चैलेंज कर रहा हूं इस चीज पर ध्यान रखिएगा कि यहां अगर आपको इन सब तीनों पे कवर कैसे करना है, यहां देखा जाए तो लगभग 30 से 35 प्रश्न यहां आ जाते हैं, 15 से 20 प्रश्न यहां आ जाते हैं। तो अब इन प्रश्नों के लिए आपको क्या करना है, कोई ये बोले कि मैं तो मैथ्स से क्वालिफाई कर लूंगा, पॉसिबिलिटी नहीं है, मैं चैलेंज कर रहा हूं इस चीज का ध्यान रखना। तो एक प्रकार से कहा जाए CSAT क्वालिफाई करने के लिए आपको तीन की पे काम करना है। जिनको लगता है कि हाँ एक डर का विषय बना हुआ है, तो आइए हम पढ़ते कैसे हैं। देखिएगा मैं रियल बोल रहा हूं कि आपको नचा सकता हूं उंगलियों पर, ध्यान रखना। वो उसकी वजह क्या है, बिना कलम के बिना कुछ करे ऐसा ही आंसर हम निकाल सकते हैं, लेकिन उनको प्रयोग कहां करना है, इंप्लीमेंट कहां करना है, ये हम लोग टॉपिक में समझेंगे आराम आराम से। जैसे बहुत सारे लोग इसमें आपको स्क्वायर सिखाएंगे, स्क्वायर निकालना सिखाएंगे। यार ये भी कोई निकालने की चीज है क्या यार, दुनिया निकाल लेती है इसको यार। क्या क्या निकालने में असर पड़ रखा है। ये चार पांच पैरामीटर्स होते हैं, उनको सीख लो। कोई इंसान बोले कि बताओ 25 का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, 35 का कैसे निकालते हैं, 95 का कैसे निकालते हैं, कुछ करना पड़ेगा इसमें। लो जी आ गया 90 25 आंसर आ गया, लो जी आ गया यहाँ से 12 25 आंसर आ गया, लो जी आ गया 6 25 आंसर आ गया, 85 का निकालना, लो जी आ गया 72 25 आंसर आ गया। कुछ करना पड़ा हमें। किसी और का भी निकालना, अगर हम लोग किसी भी नंबर का बोलना स्टार्ट करें कि भैया 115 का एलसीएम निकाल दीजिएगा, तो इसमें कुछ करना पड़ेगा। लो जी आगे 132 25 आंसर आ गया, लोग क्या कुछ करना पड़ा हमें। इसको लोग पढ़ाते हैं ट्रिक बना के, कंसेप्ट बना के। यार CSAT कंसेप्ट ट्रिक का एग्जाम है ही नहीं यार, चैलेंज कर रहा हूं इस चीज का। और भी बहुत लोग आपको पढ़ाएंगे कि स्क्वायर कैसे निकालते हैं, लोग 95 का स्क्वायर क्या निकल के आता है, तो 95 का स्क्वायर ऐसे निकालेंगे, 95 को 90 इंटू 90 करेंगे, पता नहीं क्या करेंगे यार, 90 करेंगे तो इसके, इसके लिए कुछ करने का आवश्यकता। लो जी आंसर आ गया इसका, लो दो सेकंड में।
और भी जितना तुम्हारा मन करा, लो जी 102 का स्क्वायर निकालिएगा तो 102 का स्क्वायर क्या होता है मुझे भी नहीं पता, लेकिन डायरेक्टली लो, लो जी आंसर आ गया 104 04 आंसर आ गया। कुछ करना पड़ रहा है मुझे, मैं डायरेक्टली आंसर दूंगा, ऐसे कलम चलाएंगे मुझे जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर जीवन में तुम्हें लग रहा है कि CSAT क्वालिफाई नहीं हो रहा, तो ये स्क्वायर सीखने के लिए कोई टेंशन का विषय नहीं है, कंसेप्ट समझना, लोग इसे गुणा करेंगे, लो जी यहां से आ गया 112 36 आंसर, लो तीन डिजिट में दो, दो सेकंड में यार। तो CSAT डर का विषय नहीं है, CSAT समझदारी का विषय है। कोई इंसान बोल रहा है कि यहां से निकालो 48 का स्क्वायर कितना होता है, पागलबंदी कर रहे हो यार, 2304 आंसर आगे लोग, कुछ करना पड़ा हमें यार। कोई बोल रहा है 54 का स्क्वायर कितना होता है, बोलो मैं डायरेक्टली बोलता हूं यहाँ पे कितना होता है 54 का स्क्वायर 29 20 16 आंसर आ गया, लो जी क्या कुछ करना पड़ा। लेकिन कैसे निकालना है, इनको इंप्लीमेंट कैसे करना है, दो सेकंड का काम है यार। कोई इंसान यहां से बोल रहा है कि स्क्वायर निकालिएगा, लो जी ट्रिपल फोर वन का, इसका स्क्वायर गुणा करेंगे, लो जी वन टू थ्री फोर और थ्री टू वन, लो जी आंसर आ गया, कुछ गुणा मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी मुझे यार। कोई टेंशन का विषय नहीं है, ये एक बेसिकली थीम है। तो लोगों ने एक फंडा बना रखा है, स्क्वायर कैसे निकालते हैं, ट्रिक कैसे लगाते हैं, पागल हो यार। It means एक प्रकार से चीजों को समझना पड़ेगा। मान लो अगर हमें 97 का स्क्वायर पूछा, 19 टू 97 नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली बोलेंगे यहां से डायरेक्टली आ चुका है आंसर 9409 आंसर आ चुका है, स्क्वायर निकालना लो जी। और भी बहुत सारे लोग यहाँ मल्टीप्लाई सिखाते हैं, मल्टीप्लाई सिखाते हैं, मल्टीप्लाई गुणा सिखाते हैं आपको। गुणा करने के लिए दिमाग लगाना, अरे क्या बात है, गुणा करना पड़ेगा। किससे गुणा करना चाहते हो बताओ मुझसे, बोलो डायरेक्टली गुणा करूंगा इससे। एग्जाम्पल समझिएगा, अगर मैं 41 इंटू कितना 49 से मल्टीप्लाई करूं, 42 की इंटू 48 से करूं, 43 की हम लोग 47 से करवा देते हैं। एक कंसेप्ट है सारी चीजें, ये, ये ट्रिक नहीं है, कंसेप्ट है, इनको समझना पड़ेगा। ये चार क्वेश्चन आपको मैंने दिया, आप बोलोगे कितने टाइमिंग करो गुणा, तो आप बोलोगे मुश्किल से एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, पांच मिनट लगेगा। हमको मल्टीप्लाई करने में मिनट लगता ही नहीं है, डायरेक्टली आंसर बोलेंगे यहां से जीरो नाइन और डायरेक्टली फोर ट्वेंटी आ गया, लो जी आंसर, लो जी आ गया आंसर इसका, लो जी आ गया आंसर, यहां से कुछ करना नहीं पड़ा, लो जी आ गया आंसर यहां से 24, लो जी कुछ करना पड़ा हमें। ये, ये सारे एक कंसेप्ट हैं, तरीके हैं जो हमको जानने हैं। कोई इंसान बोल रहा है 63 मल्टीप्लाई कर लो, लो जी 64 इंटू सिक्सटी फोर की मल्टीप्लाई कर लीजिएगा 66 की, 69 की 61 से करा दीजिएगा, 62 की 68 से करा दीजिएगा। ये क्वेश्चन आपको मैंने दिया, बताओ मल्टीप्लाई कितने किससे करनी है। अबे भाई कुछ नहीं करना पड़ेगा, दो सेकंड लगेंगे, हमें कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है। आगे लो आंसर, कुछ करना ही नहीं पड़ा हम लोगों को। बयालीस इक्कीस आगे लो, बयालीस चौबीस, दो सेकंड में आगे लो बयालीस जीरो नाइन, आगे लो जी बयालीस सोलह, लो जी कुछ करना पड़ रहा हमें यार।
इतनी बड़ी बड़ी मल्टीप्लाई हम क्यों कर पाएंगे? जब हमारे दिमाग में रास्ता एक बेहतर आएगा। ऐसा नहीं हम क्वेश्चनों की बात नहीं कर रहे, हम किसी की मल्टीप्लाई कर पाएंगे। दिमाग में क्या करना है, चीजों को इवेलुएट करना है, कैसे करेंगे सारी बातें सीखेंगे हम बैच के माध्यम से वन बाय वन करके स्टेप, क्योंकि यूपीएससी की यात्रा है, इस यात्रा में सीढ़ियां हैं कई सारी, ऐसे चढ़ना सीढ़ी पे वन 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 करके, ध्यान रखना। लोग इसे मल्टीप्लाई समझते हैं, कुछ करना पड़ रहा है यार, तो एक लॉजिकल पॉइंट आपको सीखने पड़ेंगे, किसी भी तरीके से हम कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ध्यान रखना। और बहुत सारे रास्ते आपको बन जाएंगे, ध्यान रखना। तो ये सब चीजें हम पढ़ेंगे, ध्यान रखना। कोई इंसान बोल रहा है कि 122 की 128 से गुणा कर लीजिएगा, इतना बड़ा क्वेश्चन देख रहा है, 123 की मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, 123 की मल्टीप्लाई कर लो 127 से, 122 की मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, 122 की मल्टीप्लाई कर लीजिए, किसी से भी कर लो जो तुम्हारा मन कर रहा है। तो ऐसी मल्टीप्लाई को हम चुटकी उड़ा देते हैं, ध्यान रखना। तो मैथ को मैं कहूं तो जादूगर का मतलब ये नहीं कि उन तुम्हें घोट के पिला रहा है, मेन चीज सीखनी है, ध्यान रखना। तो ये कैसे कैसे आया, ये सारी कहानी हम लोग पढ़ेंगे इस स्टेप बाय स्टेप करके। जिसको लगता है कि डर दूर करना है, इन सब चीजों को ज्वाइन कर सकते हैं। आइए हम लोग क्वेश्चनों पर बात करते हैं जो एग्जाम में आए हुए रखे हैं। चलिए एग्जाम के आए हुए क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि हमें एग्जाम में क्वेश्चन जो आए कैसे कैसे कर रहे हैं, देखिएगा। और सब क्वेश्चनों को यहां से हिला के रखते हैं। देखिए आपके सामने क्वेश्चन आ चुका है, देख लीजिएगा क्या लिखा हुआ है। 3011 की 3012 से क्या घटाया जाए कि प्राप्त गुणनफल एक पूर्ण वर्ग बन जाए। देखिए एक क्वेश्चन दिया है, बताइए, चैलेंज है आपके सामने, दो सेकंड नहीं लगेंगे इस प्रश्न को करने में, एग्जाम में आता तो। तो अगर 3011 की मल्टीप्लाई 3012 में से करने के बाद क्या घटाया जाए कि जो प्राप्त संख्या है वो एक पूर्ण वर्ग बन जाए। What should be subtract in the 3011 3012 so that be product obtain become a perfect square. कुछ नहीं करना, लो जी आंसर आ गया 3011, लोग हम डायरेक्टली बोल देंगे लो जी आंसर है। अब लोग बोलेंगे कैसे आया, अरे यही सब चीज तो समझनी है हमें एक बैच में। It means हमें, देखिए मैं चैलेंज कर रहा हूं, ऐसे ऐसे क्वेश्चनों को तो उंगली नहीं लगने देंगे यार, कैसी बात कर दी आपने। तो ये सब चीजें हमें मैथ्स के जो 30 से 35 क्वेश्चन आएंगे वहां चुटकियों में कर डालेंगे हम लोग। रीजनिंग का तो कोई विषय ही नहीं बनता, माइंड तेज हुआ रीजनिंग तेज हो जाएगी। कंप्रीहेंशन का ऐसा स्टाइल से करेंगे, आईएनएफसी मेथड से करेंगे कि सारे कंसेप्ट निकल के चले जाएंगे। जैसे हम बात करें यहाँ पे 3011 की मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम लोग 3012 से, और बाद में जो रिजल्ट निकल के आएगा इसका प्रोडक्ट, इसमें से क्या लेस करें, वो लेस करने के बाद जो बिल्कुल एक क्या आ जाए, स्क्वायर निकल के आ जाए। तो आप क्या करेंगे इसके लिए, बहुत लोग गुणा करेंगे फिर घटाएंगे। यार मूर्खों समझने का पहले पैटर्न समझने का बनता है। ये 5 लिखा है, मल्टीप्लाई 6 लिखा है। अब सोचो मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, 30 आ गया मल्टीप्लाई। मैंने अगर मैं आपसे यही क्वेश्चन दे दूं जहां 3011 3012 लिखा है, मैं वहां पे 5 और 6 लिख दूं मल्टीप्लाई करके, और मैं आपसे ये पूछूं कि यहाँ क्या घटाया जाए कि संख्या एक पूर्ण वर्ग बन जाए, तो you can say, आप आराम से कह सकते हो क्या घटाएंगे। देखो एग्जाम्पल समझो, 5 इंटू सिक्स बराबर कितना आ गया, 30 आ गया।
अब सोचो 30 में से नियरेस्ट अबाउट मैं क्या लेस करूं जो कि एक स्क्वायर प्राप्त हो मुझे। तो आप कह सकते हैं कि इसके नीचे घटाने के लिए 25 ही एक ऐसा परफेक्ट स्क्वायर है, यानी 25 क्या है, एक स्क्वायर बनेगा। तो आप आराम से कह सकते हैं कि 30 में से कितना लेस करना पड़ रहा है, 5 लेस करना पड़ रहा है। लेकिन अगर मैंने जहां पे ये लेस करने की बात कर रहा हूं, घटाने की बात कर रहा हूं, वहां पे अगर मैं ऐड करने की बात करूंगा तो आप कह सकते हैं 30 में कितना ऐड करना पड़ेगा, यहाँ पे 6 करना पड़ेगा, क्योंकि 36 क्या है, परफेक्ट स्क्वायर बनता है। तो मैंने क्या किया, इसका एक पैटर्न बना दिया। पैटर्न किस लिए बनाया, मैंने पैटर्न इसलिए बनाया कि यदि लेस करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पे छोटे वाले को लेस कर देना, अगर जोड़ने के लिए बोल रहा है तो वहां पे बड़े वाले को क्या कर देना, यहाँ पे जोड़ देना। तो जब ऐसे दिमाग की नसों में तुम्हारे घुस जाएगा, देख लीजिए एग्जाम्पल बेस पे, पूछो कहां से क्वेश्चन पूछेगा। तो जिसको लगता है कि डर है CSAT पास करने के लिए, मैं खुले मन से बोल रहा हूं कि लोग यहाँ पे CSAT थोड़ी पढ़ाते हैं, CSAT के लिए आपको डर पैदा करते हैं कि मैथ पढ़ाते हैं, रीजनिंग पढ़ाते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। देखो अगला क्वेश्चन आपके सामने, देखो ये दिखा, देख लीजिए कैसे पढ़ते हैं मैथ को, कैसे पढ़ते हैं रीजनिंग को। क्या लिखा हुआ है, ए किसी काम पर पंद्रह दिन कार्य करता है, शेष काम को बी जो है पच्चीस दिन में कर लेता है। तो उसने बोला है यदि उस पर ए अठारह दिन कार्य करे तो शेष काम को बी इक्कीस दिन में कर लेता है। तो ए और बी की कैपेसिटी का, क्षमता का अनुपात ज्ञात करें। A works on a work from 15 days, then B can complete the remaining work in 25 days. तो if a work on it 18 days, then the rest of the work can be, uh, can also be complete the 21 days. तो then the ratio of the efficiency of A and B. क्या क्वेश्चन है यार, टाइम एंड वर्क में ऐसा क्वेश्चन आया, लोग हिल गए ध्यान रखना देख के। ऐसी की तैसी यार क्वेश्चन की देख लेते हैं, क्योंकि दम होना चाहिए बाहों में और दिमाग में। प्रश्न से कह दो कि पूछना पूछना कहां से उखाते तेरी। तो जीएस हो, रीजनिंग हो, कुछ भी हो यार, ऐसे पढ़ो ना, पूछना उसकी हिम्मत कहां से है। अब जैसे मान लीजिएगा यहाँ ए की बात कर रहा है और यहाँ बी की बात कर रहा है, कैसे करेंगे देख लेना, लोगों का मेथड देखना, मेरा मेथड देखना, फिर कहना कि हाँ बाकी में ही कुछ है। ए और बी की कैपेसिटी क्या लिख रखा है, ए ने और बी की बात कर रहा है, तो ए ने कितने दिन काम किया, पंद्रह दिन काम किया, ठीक है अच्छी बात है। ए ने फर्स्ट कंडीशन पंद्रह दिन काम किया, रिमेनिंग काम किसने किया, बी ने किया, कितने दिन काम किया, पच्चीस दिन काम किया, बात बिल्कुल ठीक है। ए ने पंद्रह दिन काम करता है, रिमेनिंग काम को भी ट्वेंटी फाइव दिन में कर लेता है, राइट। उसके आफ्टर क्या है, ए ने कितने दिन काम किया, एटीन डे काम किया। ए ने अगर एटीन दिन काम वर्क करता है इस पे, तो इसे रिमेनिंग काम को भी करता है ट्वेंटी वन डे में। लो जी लिख दिया। ये जो, ये जो लिखा है ना मैंने दोस्तों, जो मैं लिखा है ना, ये मुस्कुराहट से बताइए, सिर्फ वो प्रश्न का ही पॉइंट लिखा है। आपन तो इसमें कुछ भी नहीं करेगा, आपन आंसर देगा आपको ना, कैसे देगा आप बताओ। अगर ए इस पे पंद्रह दिन कार्य करता है तो रिमेनिंग काम को भी 25 डे में कर लेता है। यदि जैसे ही ए ने कितने दिन एक्स्ट्रा काम किया, इसने 18 दिन काम किया, मतलब तीन दिन एक्स्ट्रा किया, तो आप ये कह सकते हैं कि इसे बी को फोर डे काम कम करना पड़ा, यानी कह सकते हैं कि तीन दिन अधिक करने से इसके फोर दिन काम कम करना पड़ा। इसका मतलब क्या हुआ, ए के तीन दिन का काम बी के चार दिन के काम के क्या है, बराबर है।
You can say आराम से कह सकते हैं कि ए के तीन दिन का काम बी के चार दिन के काम के बराबर है, हमने डायरेक्टली डायरेक्टली लिख दिया। और ये चीज कहां थी, ये लिखी हुई थी इस चीज में। इफिशियंसी पूछ रहा है तो भाई ए अपॉन बी करना पड़ेगा, तो आंसर कितना जाएगा फोर अपॉन थ्री। ए की इफिशियंसी फोर है, बी की इफिशियंसी थ्री है, रेशियो निकाल के दे दो उनको कि फोर रेशियो थ्री इसका आंसर आ गया। लो जी, कुछ करना पड़ा हमें? कुछ नहीं करना पड़ा। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चनों की धज्जियां उड़ा देंगे हम लोग। बेसिक स्ट्रक्चर ये है कि आपको मेहनत के लिए स्ट्रगल करने के साथ साथ डायरेक्शन आपकी अच्छी होनी चाहिए। ये मंजिल आपकी, ये हौसले आपके हैं, ये ड्रीम आपका है, ये सपने आपके हैं, तो संघर्ष भी आपको करना पड़ेगा दोस्तों। कैसे करना पड़ेगा ये डिपेंड करेगा डायरेक्शन के ऊपर आपकी। तो ये सारे क्वेश्चन जितने भी आए हुए हैं हम लोग थ्री पैटर्न पे पूरे CSAT को पढ़ेंगे। जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया एक दो क्लास लेके देख लीजिएगा, कॉलिंग नंबर पे कॉल करिएगा। CSAT क्वालिफाई करने के लिए तीन रास्ते अपनाइएगा। पहला रास्ता यह है कि सिलेबस को पूरा पढ़िएगा, और सिलेबस को पूरा पढ़ने से पहले सिलेबस को जानो कि सिलेबस में क्वेश्चन कैसे आते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप उन क्वेश्चनों कर पा रहे हो जो एग्जाम में आते ही नहीं है। 2011 से लेकर 2021 तक के बीच के CSAT के जितने एग्जाम हुए हैं उन पेपरों को जब एनालाइज करोगे टॉपिक वाइज आपको लगेगा कि हाँ प्रश्न कहाँ से बन रहा है कहाँ से नहीं बन रहा है। जब बॉटम स्ट्रीम का आज तक कोई प्रश्न नहीं आया और ध्यान रखना तो उससे प्रश्न बनते ही नहीं है। तो टॉपिक को मार्क करना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि तुमने पूरा सिलेबस पढ़ लिया, क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट कोर एरिया उस पर काम नहीं किया। तो यानी एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सिलेबस को मार्क करना पड़ेगा, कोर एरिया को जज करना पड़ेगा। और यही चीज मैं आपको सिखा रहा हूं। सिलेबस को पूरा पढ़ने के साथ साथ लास्ट ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं टॉपिक वाइज करिएगा, किसी भी टॉपिक में आए उनको करिएगा, साथ में उस टॉपिक के जितने भी स्ट्रक्चर होते हैं, स्टेप होते हैं, उनको करने का प्रयास करिएगा, कितने स्टेप होते हैं, कैसे तरीके होते हैं, उनको करने का प्रयास करिएगा और सबको आपस में समाहित कर दीजिएगा। तो मेरा यही पैटर्न आपको मिलेगा पढ़ाने के लिए। पहले हम लोग अपने किसी टॉपिक को आराम से करेंगे कि टॉपिक क्या होता है, उसकी समझ को विकसित करेंगे। बाद में हम लोग पढ़ेंगे लास्ट ईयर के जितने भी लास्ट ईयर के क्वेश्चन हैं उनको पढ़ेंगे टॉपिक वाइज, सब क्वेश्चनों को पढ़ेंगे। और तीसरा हम लोग प्रैक्टिस भी करेंगे, ध्यान रखना। और साथ में ध्यान रखिएगा कि हमें कहीं ऐसा ना हो कि कुछ स्टूडेंट इसको लाइटली लें और लास्ट में एक नंबर से एक क्वेश्चन से रुक जाएं, तो वो जो दर्द होगा आपको जीवन भर कहीं ना कहीं पनपने नहीं देगा। तो दर्द को दूर करने के लिए कहीं ना कहीं सहारे की आवश्यकता होती है और सहारा बहुत जरूरी है किसी ना किसी का। आपके जीवन में मेंटर हो, गाइडेंस हो, कोचिंग हो, इंस्टीट्यूट हो, कोई भी होना चाहिए, लेकिन एक व्यक्ति आपके जीवन में आपको सहारा देने के लिए होना चाहिए, वो कोई भी हो सकता है, ठीक है। It means तो मिलते हैं नए सेशन में, तब तक आप एंजॉय करें बैच का। और साथ ही जाने हम सारे पैटर्न से करेंगे। तो हम किसी भी टॉपिक को करने के लिए मान लीजिएगा 2011 से लेकर 2021 के बीच में इस 11 साल में एक साल में 80 क्वेश्चन आते हैं, तो आप कह सकते हैं कि ग्यारह आठ सौ अस्सी क्वेश्चन बन चुके हैं। जब आप 880 क्वेश्चनों का अभ्यास कर लोगे तो मान के चलिएगा लगभग 50 क्वेश्चन तो उन्हीं पैटर्न से आते हैं, और 50 क्वेश्चन अगर वहीं से आ चुके हैं, आपको 27 क्वेश्चन सही करने हैं ओनली। तो जहां 27 क्वेश्चन सही करने हो, 50 क्वेश्चन आपने यहीं से निकाल लिए, तो आपको दुनिया में कोई नहीं रोक पाएगा।
तो ये यदि सारे मेथड से मैं आपके साथ गेम खेलने का प्रयास करेंगे, ये सारी जानकारी आपको दिए गए नंबरों पर मिलेगी। आप एंजॉय करिए लाइफ का, ये ज़िंदगी, ये सपने, उड़ान आपको भरनी पड़ेगी, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। इसलिए आपका डर दूर करने के लिए CSAT अगर लगता है डर का विषय बना हुआ है, आपकी नाव मझधार में कहीं फंसी हुई CSAT को लेते हुए, उससे मैं चैलेंज करता हूँ। अगर कंप्लीटली आपने वीडियो को देख लिया फिर CSAT आपका कभी भी नहीं रुकेगा। ये चैलेंज है ओपन मंच पर। ऑल द बेस्ट, एंजॉय करें, लव यू ऑल।